नमस्कार, बहुत स्वागत आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. दिनांक 11 अगस्त नए दिन का शुभारंभ कर रहे हैं और आप सबके लिए आज का दिन कितना स्पेशल रहेगा पूरी जानकारी देंगे। आज के विषय से हम आपका परिचय करा दें अगर, तो आज हम आपको केतु और धन का संबंध बताएंगे। केतु के साथ धन कैसे कनेक्टेड है, इस विषय पर प्रकाश पड़ेगा। कार्यक्रम के ही दौरान बने रहिएगा। कब केतु छप्पर फाड़ के आपको पैसा देने के लिए तैयार हो जाता है, ये संयोग गोचर से कैसा होता है और आपके लग्न कुंडली से कैसा होता है, इस पर हम पूरी तरह से आज प्रकाश डालने वाले हैं। आइए शुरुआत आज के ज्योतिष दिशा की करें।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
श्रावण माह शुक्ल पक्ष सप्तमी तिथि है आज। चंद्रमा तुला राशि में, नक्षत्र आज का रहेगा स्वाति, ये राहु का नक्षत्र है और योग रहेगा शुभ। तदनुसार दिनांक 11 अगस्त दिन रविवार। राहु काल नोट कर लें समय, राहु काल का शाम साढ़े चार से छः और गुलिक काल दोपहर तीन से चार तीस। राहु काल में नए और शुभ काम बिल्कुल भी नहीं किए जाते। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं। हर कार्य आपके सकारात्मक होते हैं, काम आपके बनते हैं, शुभता मिलती है। आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं पूरे दिन का हाल, अर्थात आज की भविष्यवाणी। तो भैया भविष्यवाणी के बारे में चर्चा करें, लेकिन आपको आज ज्योतिष का एक विशेष जानकारी मिलने वाला है और वो जानकारी है केतु कैसे पैसा देता है, केतु का धन संबंध। आज एक रोचक विषय, आज और कल अभी दो दिन आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं गुवाहाटी में, मिल लीजिएगा। आज तो सीधे फोन करिए और मिलने आ जाइए, कोई एडवांस देने की जरूरत नहीं है। आज बैठा हूं आपके लिए। मेष राशि, चंद्रमा के सातवें में आने का प्रभाव पड़ेगा। चंद्रमा सप्तम में आकर राहु के नक्षत्र में बैठ करके आपके लिए कुछ आरंभ करेगा, कुछ बेहतर करेगा, कुछ नया करेगा। पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं रहेगा। मजबूती के साथ कदम बढ़ाएंगे आप। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल हो रही है, परिस्थितियां आपके लिए प्रतिकूल होंगी।
प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ नया और बड़ा होगा, सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने में आप कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दे रहा है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति को संवारने के लिए थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अचानक किसी परेशानी की स्थिति में ला सकता है। चंद्रमा सातवें में है, परिस्थितियां आज प्रतिकूल हो सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या और बैक की स्थिति खराब कर रहा है। प्रयोग क्या करना चाहिए? ओम हंग हनुमते नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, किसी मोड़ पर आकर के आज आज चंद्रमा आपको दोष दे रहा है। आपके लिए परेशान होना थोड़ा सा लाजिम है। छठे भाव का चंद्रमा आपको दूषित मानसिकता को जागृत करता है। पढ़ाई अधूरी रहेगी, शिक्षा में प्रभाव पड़ेगा, नुकसान उठाएंगे। व्यापार की स्थिति आपके लिए बहुत सफल है। बिजनेस में कहीं परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बिजनेस के लिए आप पर आज ईश्वरीय कृपा है। प्राइवेट सेक्टर जैसा आपने सोचा होगा उसके हिसाब से कुछ नया और बेहतर परिणाम देगा। सरकारी क्षेत्र सुधार के साथ आगे बढ़ेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको इन्वॉल्व होना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन कुछ टफ सिचुएशन देता है। अचानक किसी न किसी मोड़ पर आप परेशान हो सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में लीवर की समस्या, आंखों की दिक्कत और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पे आज हल्दी का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैंगनी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मिथुन राशि, चंद्रमा की स्थिति बहुत सकारात्मक और शुभ है। चंद्रमा अच्छी स्थिति में है, कुछ बड़ा होने जा रहा है। चंद्रमा के साथ आपका प्रभाव बहुत सकारात्मक रहेगा। पढ़ाई की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल, मामला आपके हाथ से स्किप होगा। व्यस्तताएं रहेंगी। चंद्रमा चूंकि पंचम में आया तो व्यस्त तो करेगा, लेकिन शिक्षा से विमुख करता है, चंचलता देता है।
प्राइवेट सेक्टर को आप आज संभाल कर आगे लेकर जा रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति आपके हिसाब से रहेगी। सरकारी क्षेत्र कुछ इधर उधर की चीज़ों से आपको उलझा सकता है। संभाल कर कदम बढ़ाइए, गवर्नमेंट सेक्टर को सुधारिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, अवसर अच्छे मिलेंगे और प्रभाव आपका, वर्चस्व आपका पड़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, हड्डियों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि मिथुन है? ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। बढ़ेंगे आगे, चर्चा अगली राशि कर्क की। चौथे में चंद्रमा की स्थिति है, स्थिरता है, पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में हर प्रकार से लाभ हो रहा है। व्यापार की स्थिति को संवारने के लिए मेहनत करना पड़ेगा, दूसरों पे भरोसा कम करें। प्राइवेट सेक्टर जैसा आपने सोचा होगा उससे कहीं ज़्यादा बेहतर परिणाम देगा। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार से आपके लिए शुभ परिणाम दे रहा है। दाम्पत्य जीवन थोड़ा संभल कर चलाने की आवश्यकता है, पति पत्नी के बीच तालमेल सेट कर लें। स्वास्थ्य, खांसी जुकाम की शिकायत, चेस्ट में पेन, श्वास की दिक्कत, ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो सकता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? आज उपाय के तौर पर सफेद वस्त्र धारण करें। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। सिंह राशि, तृतीय भाव में आपके चंद्रमा की स्थिति पराक्रम कराएगा, मेहनत कराएगा। शिक्षा की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल होगी। व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं है। जैसा आपने सोचा है उससे बेहतर परिणाम बिजनेस में आपको मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर को आप अलग तरह से बल दीजिएगा, प्राइवेट सेक्टर में शुभता अवश्य मिलेगी। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को बेहतर करने के लिए मेहनत करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कुछ नया और अच्छा कर रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या, खाने पीने की दिक्कत, आंख की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? अपने मस्तक पर शहद का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कन्या राशि, द्वितीयस्थ चंद्रमा की स्थिति आज 11 अगस्त को थोड़ा परेशान करेगी। पढ़ाई में आज कुछ रुकावट, परेशानी हो सकती है। शिक्षा की स्थिति आज आज कुछ आपके हाथ से बाहर जा रही है। शिक्षा को लेकर के थोड़ा सा सजगता अनिवार्य है।
व्यापार आपके लिए अनुकूल रहेगा, बिजनेस में किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी। बिजनेस की स्थिति को आप आज अच्छी तरह से आगे लेकर जाएंगे। बिजनेस में हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, अचानक कुछ परेशानी में उलझ सकते हैं। सरकारी क्षेत्र हर कदम पर आपके लिए अनुकूल परिणाम देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता अनुकूल रहेगी, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल सेट है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा, सकारात्मक स्थितियां बनी रहेंगी। स्वास्थ्य के मामले में आज कन्या राशि वालों के लिए श्वास की दिक्कत, नेत्र दोष और पेट की समस्या होगी। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि कन्या है? आज शिवलिंग पर शहद चढ़ा दीजिएगा और फिर जल चढ़ाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। तुला राशि, चंद्रमा आपकी राशि में ही विद्यमान है। पढ़ाई के लिए बहुत आदर्श स्थापित करते हैं। शिक्षा की स्थिति अनुकूलता के साथ रहेगी। पढ़ाई में कुछ बड़ा करने की भी आज स्थिति बनती है, अवसर मिलता है। व्यापार थोड़ा सा परेशान कर रहा है, बिजनेस पर ध्यान दें, कहीं चीज़ें उलझ ना जाए। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नए परिणाम की स्थिति ला रहा है। प्राइवेट सेक्टर में बेहतर परिणाम आएगा, शुभता अवश्य मिलेगी, संकेत अच्छे हैं। सरकारी क्षेत्र में जल्दीबाजी मत करिएगा। जो आप पर काम आ रहा है, आपके लिए जो काम आ रहा है, उसको अच्छे से निपटाने का प्रयास करिएगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कुछ नया आरंभ है। पति पत्नी के बीच तालमेल शुभ है, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य की स्थिति देखें तो बैक की प्रॉब्लम और लीवर की समस्या दिखाई देता है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर हल्दी से तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत चौवन। वृश्चिक राशि, द्वादश का चंद्रमा रहेगा। बाहरी लोगों की मदद से आज कुछ बड़ा काम बनेगा आपका। सोच विचार कर जो काम आपने आरंभ किया है उस पर आज बल मिलेगा। आज हर कदम पर आपको अवसर मिल रहा है। एक अच्छा सकारात्मक परिणाम आपका इंतजार करता है। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं। व्यापार जैसा आपने सोचा है उससे कहीं ज़्यादा बेहतर स्थिति बनती है। प्राइवेट सेक्टर को आप थोड़ा सा तरजीह दीजिएगा, काम में मन लगाइए, कहीं कुछ रुकावट ना आने पाए। सरकारी क्षेत्र हर तरह से आपके लिए अनुकूल स्थितियां ला रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता हर तरह से बनेगी।
दाम्पत्य जीवन स्थिति थोड़ी सी डावाडोल है, बहुत कुछ विघटित स्थितियां हैं। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन की समस्या, डाइजेशन की दिक्कत होगी। प्रयोग, आटा और चीनी दाहिने हथेली पर लेकर के किसी पौधे के नीचे डाल दें। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत बावन। धनु राशि, एकादश भाव में आपके आज चंद्रमा विद्यमान रहेगा। एकादश भाव की स्थिति बहुत अच्छी है, पढ़ाई अनुकूल रहेगी, शिक्षा में कुछ लाभ होगा। चंद्रमा चूंकि पंचम को देखेगा तो चीज़ें आज संतुलित रहेंगी। व्यापार मामला हाथ से बाहर जाएगा। बिजनेस रुक सकता है आज, बिजनेस में कुछ परेशानी बढ़ेगी, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया और बड़ा करेगा। चीज़ें बहुत अनुकूल रहेंगी, अवसर अच्छे मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र इधर उधर की चीज़ों से आपको उलझा रहा है, थोड़ा संभल कर चले। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कुछ अच्छा अवसर दे रहा है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा है, सपोर्ट बहुत अच्छा मिल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। सात बार इस मंत्र का जाप कर लें। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन। मकर राशि, चंद्रमा दशमस्थाय, दशम के चंद्रमा का प्रभाव आपके ऊपर बड़ा सकारात्मक है। केंद्र में है, केंद्रेश होकर के हैं। शिक्षा के लिए बहुत बैलेंस स्थिति रहेगी, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप, रुकावट नहीं आएगी, शिक्षा पूर्णता की तरफ है। व्यापार थोड़ा सा टफ है, बिजनेस पे ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और नया कर रहा है। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने में आप कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में अपने आप कुछ बड़ा होगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ी बहुत परिस्थितियां प्रतिकूलता की तरफ आगे बढ़ रही हैं, उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में न्यूरो प्रॉब्लम, कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पर आज मकर राशि वालों को किसी ज़रूरतमंद को हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत चौवन। कुंभ राशि, चंद्रमा की स्थिति भाग्य स्थान पर है। पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं आप, मेहनत करेंगे उसका रिजल्ट मिलेगा। कहीं एग्ज़ाम देने जाना हो, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम, बहुत अच्छा है। व्यापार आपके लिए परेशान करने वाला है, बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। परिस्थितियां थोड़ी प्रतिकूल होंगी, सावधानी पूर्वक कदम बढ़ाएं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया और बेहतर करेगा। अचानक किसी चिंता में पड़ सकते हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए थोड़ा मुश्किल पैदा कर रहा है। दाम्पत्य जीवन हर कदम पर आपके लिए अनुकूल स्थिति लाएगा। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को कुछ टॉफ़ी चॉकलेट देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत पचास। मीन राशि, अंतिम राशि। 11 अगस्त मीन राशि वालों के लिए चंद्रमा का प्रभाव आठवें भाव में है। यहाँ परिस्थिति थोड़ी प्रतिकूल हो रही है, आपसे संभल कर चलने की आवश्यकता है। पढ़ाई की स्थिति थोड़ी डामाडोल है। व्यापार आप बेहतर करेंगे, उसका रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए अवसर बढ़ रहे हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। दाम्पत्य जीवन थोड़ा बहुत परेशान करने वाला अवसर दिख रहा है। पति पत्नी के बीच तालमेल बेहतर कर लेंगे आप, पति पत्नी के साथ तालमेल अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, कुछ स्थितियां हड्डियों की दिक्कत और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ भी खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। राशियों की स्थिति के बाद चर्चा अब उस विषय की करेंगे जो विषय हमने आरंभ में बताया था, ज्योतिष के जिज्ञासुओं के लिए, उनकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए। कल वाले में हमने आपको जानकारी दिया था कि मंगल और राहु कैसे पितृ ऋण पैदा करते हैं। ये हमारे ख्याल से जो कल वाले rashifal में हमने बताया है, ये पहली बार हमने इसका जिक्र किया है। इस पर हम स्पेशल भी वीडियो डालेंगे। आज हम केतु और धन का संबंध बता रहे हैं। मित्रों, केतु अंधा है, केतु के पास नेत्र नहीं है, और जब केतु का संबंध धन से हो जाता है तो अंधा पैसा आता है। ध्यान दीजिएगा, लॉजिक समझ में आएगा। कब आएगा केतु, कब पैसा अच्छा देगा? जब इसका संबंध धन भाव से हो जाता है। वो कैसे? अगर केतु द्वितीय या एकादश में बैठा है तो आप तैयार हो जाइएगा अंधी कमाई के लिए। आपके पास इतना आ जाएगा कि आप संभाल नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे कि कहां से आ रहा है और कितना आ रहा है। ये केतु की स्थिति है। बहुत आता है, अनअकाउंटेड आता है, अनकाउंटेड आता है, बिना गिनती का और बिना बैंक का। दोनों स्थितियां केतु के द्वारा पैदा होती हैं। तो अगली बार कुंडली देखते समय इस विशेष पर ध्यान दीजिएगा। हाँ, ये तभी होगा जब आपका, आपकी कुंडली में इस प्रकार के सं, अच्छे संकेत होंगे, अच्छे योग होंगे। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का सक्सेस की। आज चंद्रमा की स्थिति तुला में है, शुक्र में है। अंगूठे के नीचे यहां पर थोड़ा सा शहद लगाकर रगड़ते हुए ओम शुम शुक्राय नमः का जाप कर लीजिएगा। चर्चा अब अगले सेगमेंट आज के भाग्याक्षर का। मेष, ताक्षर वृषभ, वा मिथुन, काक्षर कर्क, सा सिंह, पाक्षर कन्या, चा तुला, हाक्षर वृश्चिक, धा धनु, गाक्षर मकर, खा कुंभ, वाक्षर मीन या। नोट कर लें इन्हें सादे चौकोर कागज पर और लिखकर अपने पास रख लीजिए। चलते चलते आज का आयुष्मान भव है। आज जिनका जन्मदिन है उनके लिए जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ दो बरगद के पौधे कहीं लगा दें। शिवालय में बेलपत्र का पौधा लगाएं, बेल का, और कहीं एक नीम का पौधा लगा दीजिए। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी छोटे बच्चे को खाना खिला दें, किसी कन्या के विवाह में मदद कर दें, पति पत्नी मिलकर रुद्राभिषेक अवश्य करवा लें।
इतना सा करिए और दिन को अपने परम पावन, पुनीत, शुभ और कल्याणकारी बनाइए। धन्यवाद। आगे आज से, आज के लिए आज या आज्ञा चाहेंगे। गुवाहाटी और इसके बाद बनारस आ रहे हैं 20, 21, 22 तारीख को और भोपाल रहेंगे 28, 29, 30 तारीख को। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं और मिलने का समय ले सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।